परिचय और यह सिकुडती नहीं थी उसके पिता ने इसे भी नापसंद गर दिया क्योंकि यह नमी को अच्छे से सोकती नहीं है अंद तहद दो लंबे घंटों के बाद उन्हें वह शर्ट मिल गई जो मिले जुले कपड़े की बनी थी और उसमें वो सभी विशेशताईं थी जो वो ढूंड रहे थे इस पार्ट में हम रेशे और कपड़े के बारे में जानेंगे आओ सीखे वस्तरों का महत्व बताना रेशे को परिभाशित करना प्राकृतिक और कृत्रिम रेशे में विभेद करना कपड़े की बुनाई, रंगाई, डिजाइन और सिलाई के बारे में बताना वस्तर जो हम पहनते हैं हम सब वस्तर पहनते हैं वस्तर हमें ठंड, गर्मी, बरसात, धूल और कीडों से बचाते हैं हम मौसम और अपने काम के अनुसार वस्तरों का चयन करते हैं हम जो वस्तर पहनते हैं, वो हमारे नजरिये और व्यक्तित्व को दर्शाते हैं रेशा रेशा वह कच्चा माल है जिससे वस्तरों का निर्मान होता है रेशे विभिन्चरणों से गुजर कर वस्तर बनते हैं सबसे पहले कच्चे रेशे को लंबी लड़ियां बनाने के लिए आपस में एठते हैं इन्हें धागा कहते हैं कपड़ा बनाने के लिए धागे की कताई बुनाई की जाती है कपड़े का प्रयोग लोगों की जरूरत के अनुसार विभिन आकार और प्रकार के वस्तर बनाने के लिए किया जाता है रेशे दो प्रकार के होते हैं एक प्राकृतिक रेशे दो कृत्रिम रेशे प्राकृतिक रेशे प्राकृतिक रेशे पेड़ों और जानवरों से बनते हैं सूत, उन और रेशम कुछ प्राकृतिक तन्तु हैं सूत पेड़ों से प्राप्त होता है उन भेड बकरी और उन्ट से प्राप्त होता है रेशम रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है कृत्रिम रेशे नायलोन, पॉलिस्टर इत्यादी कृत्रिम रेशों के उधारण हैं। कृत्रिम रेशों से बने कपड़े सस्ते होते हैं, जल्दी सूखते हैं और सिकुडते नहीं हैं। आमतोर पर मजबूत और मुलायम कपड़ा बनाने के लिए कृत्रिम रेशों को प्राकृतिक रेशों क बुनाई वे प्रक्रिया जिससे कपडे की दिखावट और उपियोगिता में सुधार हो उसे परिशकरण कहते हैं कपडों को दिये जाने वाले कुछ महतुपून परिशकरण है ब्रशिंग ब्रश करने की प्रक्रिया से छोटे और धीले तंतु कपडे से निकल जाते हैं कैलेंडरिंग, कैलेंडरिंग की प्रक्रिया से कपड़े की मुलायमियत और चमक बढ़ती है, ब्लीचिंग, ब्लीचिंग की प्रक्रिया से कच्चे कपड़े का प्राकृतिक रंग छूट जाता है, रंगाई डिजाइनिंग डिजाइनिंग की प्रक्रियाद्वारा कपड़े पर छापे बनाकर इसकी सुन्दर्ता को बढ़ाया जा सकता है कपड़े को इनकी सहायता से डिजाइन किया जा सकता है स्याही, रंग या कढ़ाई, पत्थर, सजावटी दाने या क्रिस्टल, लेस या जरी सिलाई सिलाई वह प्रक्रिया है जिससे कपड़ों को वस्तरों में बदला जाता है इसमें कपड़े को सुई और धागे से सिला जाता है पुराने दिनों में सिलाई हाथ से की जाती थी, लेकिन आजकल सिलाई मशीन से की जाती है हमने क्या चर्चा की? वस्त्र हमें ठंड, गर्मी, बरसात, धूल और कीडों से बचाते हैं. रेशा वह कच्चा पदार्थ होता है जिसका प्रयोग कपड़ा बनाने के लिए किया जाता है. रेशे दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम. प्राकृतिक रेशे पेड़ूं और जानवरों से प्राप्त किये जाते हैं. कृत्रिम रेशे का निर्माण होता है. कपड़े का निर्माण एक जोडी धागों को आपस में एक दूसरे के समकोण पर बुनकर किया जाता है. कपड़े के परिश्करण में तीन प्रक्रिया शामिल होती है ब्रशिंग, कैलिंडरिंग और ब्लीचिंग कपड़े की दिखावट को बहतर बनाने के लिए उसे रंगा और डिजाइन किया जाता है सिलाई वह प्रक्रिया है जिससे कपड़े को वस्तर में बदला जाता है